नमस्कार भारत के पहले मुबाल न्यूस चानल मेट्टू टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामेका इस खास न्यूस बुलेटिन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर नवजोज सिंग सिद्धू पर पहली बार बोले स्रीम के जुरिवाल कहा सिद्धू ने आप जॉइन करने के लिए नहीं रखी कोई शुर। पार्टी में आए ना आए उनका सम्मान करते रहेंगे पुराजस्तान के जुसन मेर में हिंदू पार्क एजिंट गिरुफतार डाइरी से खुला सा भारत पहुंचा चुका है 35 किलो आर्डी एक्स भारत में बम ब्लास्ट की थी प्लानिंग बिहार के गोपाल गंज में जहरी ले शराब से चार और लोगों की मौत का दावा अब तक कुल 17 लोगों की मौत थाना ध्यक्ष समेथ 25 पुलिस कर्मी एक साथ सस्पेंड रशासन सामोहिक जुर्माना पर कर रहा है विचार दलाई लामा के तिब्बत लोटने के लिए उबामा से समर्थन करने की अपील अमेरिका के 72 संसदों के समोहने की मांग दलाई लामा को हर समहरों में बलाने का अनुरोड और अमेरिका की कई शेहरों में लगाई गई डॉनल्ड ट्रॉंब की न्यूट मूर्थियां कलाकारों के समुवा ने ली जमेवारी विरोध के तौर पर लगाई गई मूर्थियां तशासन ने मूर्थियों को हटवाया पूर्व क्रिकेटर और नेता नवजोत सिंग सिद्धू के सियासी डगर को लेकर अटकलो का वाजार गर्म है बीज़ेपी से नाराज चल रहे सिद्धू के पंजाब चनाब से पहले आम आधी पार्टी में श्रामिल होने को लेकर लगाय ज़ा रहे कयासो की दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल ने पुष्टी की है उन्होंने ट्विटर पर लिखा है कि सिद्धू ने उनसे पिछले हफ़ते मुलाकात की थी लेकिन पार्टी जॉइन करने को लेकर कोई शर्त नहीं रखी केजरिवाल ने शुकरवाद सुबह सुबह एक के बाद एक तीन ट्विट में आपके राश्टे सायोजक केजरिवाल ने लिखा वे एक अच्छे इंसान है और एक माहान क्रिकेटर वे पार्टी में शामिल हो या ना हो उनके लिए मेरा समान हमेशा बना रहेगा राजस्तान ने पाकिस्तान के जासूसी और आतंकी नेटवरक का बड़ा खुलासा हुआ है जैसल मेर में पाकिस्तानी पासपोर्ट पर भारत आई एजिंट नंदलाल महराज को गिरफतार किया गया है खुफिय सूतरों के मताबिक राजस्तान में लगती पाकिस्तान सीमा से अलग अलग जगाहों से अब तक 35 किलो आरडी एक्स भारत में बंबलास्ट के लिए पहुचा चुका है आई बी रौ और राजस्तान के इंटलिजन्स एजिंसी ने इस नेटवर्क का भांडा फोर्ड किया है गिरफतार पाकिस्तानी एजिंट के पास से एक डाइरी भी बरामद हुई है जिसमें सारे डिटेल लिखे हैं इसमें लिखा हुआ है कि कब कब पाकिस्तानी खूफ़े एजिंसी इसके खाते में पैसे डालती थी इसके काम के बदले आईएस आई 10 से लेकर 60-70,000 तक देती थी नंदलाल का पूरा परिवार पाकिस्तान में है लेकिन पैसो के लालच में ये पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के लिए तैयार हो गया बिहार के गोपाल गंज में शराब पीने के बाद तीन और लोगों की मौत हो गई इस तरह मरने वालों की कुल संख्या सत्रा हो गई है इन में PMCH में इलाज के लिए पहुँचे दो लोग शामिल है इधर इस मामले में जिला प्रशासन ने मान लिया है कि सत्रा लोगों की मौच शराब या शराब जैसे जहरीले पे पीने से हुई है साथ ही नगर थाने में इंस्पेक्टर डीपी आलोग समेट 25 पुलिस कर्मियों को गुरुवार को सिस्पेंट कर दिया गया है पुलिस की छापे मारी के बाद गिरफता 6 लोगों सहित कुल 14 लोगों पर अवेद धंग से शराब बनाने बेचने के आरोप में नगर थाने में प्राथमी की दाच की गई है इसमें इन लोगों को 17 लोगों की मौत का जिम्मेबार बताया गया है प्रशासन इस टोले पार सामोहिक जुर्माना या उसे भी बड़ी सजा पर विचार कर रहा है अमारिका के 32 सांसदों के एक समों ने अमारिका के राष्ट्रपती बराक उबामा से दलाई लामा के तिबत लोटने के अधिकार का सारवजनिक रूप से समर्थन करने और चीन के जेल में सरढहे सभी राजनितिक कैदियों की ततकाल और बिना श्रत रिहाई के लिए आवान करने का अनरोध किया है संसदों ने ओबामा को एक पत्र में लिखा है हम ये कहने के लिए पत्र लिख रहे हैं कि पद पर रहते हुए आप अपने शेश कार्यवधी के दौरान तिबत के लोगों का समर्थन करने के प्रयास तेज करें 17 अगस्त को लिखे तीन त्रिष्टो वाले पत्रों में कहा गया है कि तिबती लोग अमेरिका को अपने दोस्त की तरह देखते हैं अमेरिका के कई शेहरों में कलाकारों के एक समोह ने राश्ट्रपती पद के रिपब्लिकन उमीदवा डॉनल्ड ट्रम्प की न्यूठ मूर्ती लगाई जिसे बाद में प्रशासन ने हटा लिया इंपेरर हेज्ट नो बोल्स के नाम से बनाई गई ये अवेद मूर्तियां विरोध स्वरूप बनाई गई जिसके जिमेदारी इंडिकलाइन नाम के कलाकारों के समोह ने ली न्यूठ के यूनियन पार्क में लगी इस अवेद मूर्ती ने रहागिरो का ध्यान खीचा जिसके बाद वहाँ भीड इखटा हो गई और मूर्ती के साथ तस्वीर लेने की खोड मच गई इस आदमकद मूर्ती में डॉनल्ड ट्रम्प को पूरी तरहा न्यूठ दिखाया गया इसमें उन्हें भारी भरकम तोंद छोटी उंगलियों के साथ प्रदर्शित किया गया पार्क विभाग के प्रवक्ता ने बताया कि शहर में बिना इजाज़त किसी भी मूर्ती को लगाना अवेध है लिहाज़ा इससे समय रहते हटा दिया गया दूसरी और डॉनल्ड ट्रम्प या उनके प्रवक्ता की ओर से इस और कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है रियो ऑलम्पिक फानल में जगह बनाने के बाद रुमान्च दभार्ती अबार्टमिंट और खिलाडी पीवी सिंधू ने कहा है किवे देश की एक मातर ओलम्पिक विक्तिगा त्वन पदक विजेता के रूप में दिगज निश्वान इबाज अभिनव बिंदरा के सफर को खत्म करने को लेकर उच्सुक है विश्व चैंपिंशिप की दो बार की कांसे पदक विजेता सिंधू ने कल 49 मिनिट तक चले सेमी फाइनल मुकाबले में जापान की ओल इंग्लैंट चैंपियन नोजामी अकु हारा को 21-21-21 से हरा कर फाइनल में प्रवेश किया दुनिया की दसवे नंबर की खिलाडी सिंधू आज शाम फाइनल में दो बार की विश्व चैंपियन अश्रीश वरियव स्पेन की केरोलीना मारीन से भिढेंगी सिंधू ने कहा कि मेरा लक्षे स्वन पदक जीतना है और मैं अपनी जान लगा दूँगी मुझे लगता है कि मैंने हर बार कड़ी मेहनत की है सभी का लक्षे ऑलम्पिक में पदक जीतना होता है एक और मैच बचा है निश्चित तौर पार मुझे लगता है कि मेरे पास मौका है रियो उलम्पिक से भारत के लिए एक बेहद ही बुरी खबर आई है भारती पहलवा नर्सिंग यादफ पर डोपिंग की वज़ा से च्वास साल का बैन लगा दिया गया है इसके साथ ही पहलवा नर्सिंग रियो उलम्पिक में हिस्ता नहीं ले पाएंगे ब्राजील के केस की एक अदालत में करीब चार घंटे लंबी बहस के बाद ये फैसला सुनाया कि नर्सिंग पर बैन लगा दिया गया C.A.S. ने नर्सिंग के फैसले को मानने से इंकार कर दिया उन्होंने फैसला सुनाया कि उनके खाने या पीने में मिलावत की बात सही नहीं है अदालत ने नर्सिंग के उस तर्क को भी मानने से इंकार कर दिया कि उनके साथ साजश हुई है क्योंकि इसे थाबित करने के लिए नर्सिंग यादव के पास कोई सबूत नहीं है इसी तर्क को देखते हुए नारा ने उन्हें ऑलंपिक में हिस्सा लेने की अनुमती दी थी रियू ऑलंपिक में उन्हें कुछती के 74 किलो भार वर्ग के मुकाबलों में आज ही हिस्सा लेना था अब नर्सिंग को आज होने वाले पहले मैट से पहले ही ऑनम्पिक खेलगाउं छोना होगा कश्मीर में एक लेक्चुरर के मारे जाने के बाद हालात बिगड़ गए हैं लोगों का आरूप है कि आर्मी के लोगों ने उसे मारा है ये लेक्चुरर उन लोगों में से हैं जिन्हें आर्मी ने बुदवार को हिरासत में लिया था इस मामले पर जमु कश्मीर की सरकार ने आर्मी के कुछ लोगों पर केस भी दर्च कर लिया है वही हंगामा होने के बाद कल आर्मी की तरफ से खेद भी जताया गया है इसके साथ ही आर्मी ने भी जाच करवाने के आदेश दे दिये हैं ये मामला पुलवामा जिले की खेरू जगह का है इसके साथ ही एक दूसरी घटना में आर्मी ने एक एम्बुलेंस पर पैलिट गन्स से हमला किया उस एम्बुलेंस में एक मरीज भी था हमले में गुलाम मुहमद शोफी जो बस का ड्राइवर था वे जखमी हो गया है फिलहाल पुलिस ने F.I.R. दर्च कर ली है पुलिस ने बताया कि उन्होंने हत्या और हत्या की कोशिश का मामला दर्च कर लिया है भारत के विदेश सचीव S.J.S.्षरंका ने पाकिस्तान के विदेश सचीव को लिखे जवाबी खत में पाकिस्तान से P.O.K. खाली करने की मांग की है कश्मीर पर बाच्चीत के प्रस्ताव को खारिच करते हुए भारत ने प्रस्ताव रखा कि आतंवाद पर बाच्चीत जादा जरूर है क्योंकि कश्मीर में हालात उसी की वज़ा से खराब है भारत ने अपनी जवावी खत में लिखा कि पाकिस्तान कश्मीर में आतंक और हिंसा खत्म करे और उसे फैलाने वालों पर कारवाई करे भारत ने साफ किया कि सार्क देशों के वित्त मंतरियों की बैठक में अरुन ज्येटली के ज़ाने पर कोई फैसला नहीं लिया गया है अपने पाकिस्तानी समकक्ष की कश्मीर पर बाच्शीत की पेशकश के जवाब में विदेश सचीव एस जैश्रंकर ने कहा कि चर्चा जम्मू कश्मीर में आतंग की गतिवीधियों और घाटी में हिंसा और आतंगवाद को उकसाना देना बंद करने पर केंद्रित होनी चाहिए खबरों के सफर मिफल हाल इतना ही देश और दुनिया की पलपल की खबरों के लिए जुड़े रही मेट्रो टीवी के साथ